नमस्कार दोस्तों, आपको पता होगा कि vultures काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे environment को क्लीन रखने के लिए, उसको कंजर्व रखने के लिए। स्पेशली आपको पता होना चाहिए कि जो डेड बॉडीज होती हैं एनिमल्स की, स्पीसीज की, उसको यहाँ पर क्लियर करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर अगर उसको क्लियर नहीं किया जाएगा vultures के द्वारा, उसको खाया नहीं जाएगा, हटाया नहीं जाएगा, तो ये हमारे environment को काफ़ी पल्यूट कर सकता है। तो इसको देखते हुए vultures की काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब यहाँ पर उत्तर प्रदेश सरकार ने निर्णय लिया है कि राज्य के अंदर पहला conservation and breeding centre vultures का ये खोला जाएगा Gorakhpur के पास। तो ये बेसिकली हम किस vultures की बात कर रहे हैं, कितने प्रकार के होते हैं, इसका इंपॉर्टेंस क्या है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्स है, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो, उत्तर प्रदेश का पहला conservation centre for vultures to come up in Gorakhpur forest division. तो बेसिकली जो Gorakhpur के डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर हैं डीएफओ अविनाश कुमार जी, उन्होंने बताया कि ये जो आपका कंजर्वेशन और ब्रीडिंग सेंटर है vultures का, इसको स्टैब्लिश करने का निर्णय लिया गया है on Thursday by joint secretary Uttar Pradesh के जो environment forest and climate change के ज्वाइंट सेक्रेटरी हैं दीपक कोहली जी, उनके द्वारा यहां पर यह परमिशन दे दिया गया है कि इसको स्टैब्लिश किया जाएगा। और इसका जो एग्जैक्ट लोकेशन है ये आपको पता होना चाहिए। बेसिकली जो Gorakhpur एरिया उत्तर प्रदेश के अंदर आप देख सकते हो, ये है हमारा उत्तर प्रदेश, और यहां पर आपका जो आ, आ, Gorakhpur है एग्जैक्टली बिहार बॉर्डर के काफी करीब आता है ये, और इसी के जस्ट पास में यहां पर आपको मिलेगा पूरा जो फरेंदा रेंज है वहां पर, और उसी में एक छोटा सा विलेज है भारी बैसी, वहां पर इस पर्टिकुलर कंजर्वेशन और ब्रीडिंग सेंटर को स्टैब्लिश किया जाएगा। अब यहां पर vultures को आपको पता ही है जटायु कहते हैं, तो ये जो जटायु कंजर्वेशन और ब्रीडिंग सेंटर है ये करीब पांच हेक्टेयर के एरिया में इसको स्टैब्लिश किया जाएगा। और मैं आपको बता दूं, देश का पहला जो vulture conservation और ब्रीडिंग सेंटर था, वीसीसी जिसको कहा जाता है, ये खोला गया था हरियाणा के अंदर। ये देश का पहला कंजर्वेशन सेंटर था, Pinjore conservation and breeding centre कहा जाता है इसको। और आप यहां पर देख सकते हो कि ये ज्वाइंट प्रोजेक्ट था हरियाणा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी। इसके बारे में मैंने एक क्वेश्चन बनाया है, वीडियो के एंड में आप उसको जरूर सॉल्व करिएगा। तो इन दोनों के द्वारा मिलकर इसको किया गया था। स्टार्टिंग में ये जाना जाता था बेसिकली वल्चर केयर सेंटर के नाम से, लेकिन आगे चलकर 2004 के बाद यहां पर इसको कन्वर्ट कर दिया गया था vulture conservation and breeding centre के नाम से, पिंजौर के अंदर है, हरियाणा के अंदर। अब इसमें मेन तीन vultures की बात कही गई थी। अब ये तीन vultures कौन से हैं? लॉन्ग बिल्ड वल्चर हो गया आपका, एक है आपका स्लेंडर बिल्ड vultures और तीसरा है व्हाइट बैक्ड वल्चर। तो ये तीन vultures की यहाँ पर प्रोटेक्शन की जाएगी, ऐसा मेन एम था हरियाणा के Pinjore vulture conservation and breeding centre में। लेकिन जब हम उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं, यहाँ पर Gorakhpur में ये जो कंजर्वेशन सेंटर खोला जा रहा है, तो यहाँ पर स्पेसिफिकली बात कही जा रही है रेड हेडेड किंग वल्चर की, तो आपके exam में आ सकता है, तो ये ध्यान रखना है आपको कि Gorakhpur वाला रेड हेडेड किंग vultures की कंजर्वेशन करेगा, उसको प्रोटेक्शन करेगा। और यहां पर आप देख सकते हो कि देश का पहला ये vulture conservation and breeding centre है जो कि रेड हेडेड किंग वल्चर के लिए यहां पर खोला जा रहा है। और जो उत्तर प्रदेश में तो ये पहला vulture conservation सेंटर बनने जा रहा है। ठीक है, पूरे विश्व में अगर आप देखोगे तो यहां पर आपको कई प्रकार के vultures देखने को मिलेंगे जिनके नाम आप यहां पर देख सकते हो। लेकिन आप यहां पर देखिए जो किंग vultures है जिसका यहां पर हेड आपको रेड कलर में दिख रहा होगा, ये हम बात कर रहे हैं Gorakhpur में जिसकी कंजर्वेशन की जा रही है। आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से एक और इंपॉर्टेंट चीज याद रखना है कि आईयूसीएन के लिस्ट के अंदर ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज में आता है रेड हेडेड वल्चर, ये आप ध्यान में रखिएगा। अगर हम इसकी ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो ये बेसिकली पाकिस्तान से लेकर आपका पूरा जो साउथ ईस्ट एशिया है, इवन इंडोनेशिया तक, यहां तक भी जाता था। लेकिन ये क्या है कि जो है अब इसका काफी ज्यादा एक्सटिंक्शन हो चुका है और यहां पर कुछ मात्रा में आपको कंबोडिया में देखने को मिलेगा, या फिर ये जो आपका हिमालयन के फुट हिल रेंजेस है, जो कि आपको पता ही है कि उत्तराखंड वाला हो गया, ये जो Gorakhpur का हिमालय के जो सबसे नीचे वाला एरिया आता है वहां पर ये ज्यादातर देखने को मिलते हैं। तो अब यहीं तक ज्यादातर ये सीमित रह गया है, ज्यादातर जगह से ये एक्सटिंक्ट हो चुका है। साथ ही में exam में आपके अलग नाम से भी आ सकता है कि एशियन किंग वल्चर, ये भी इसी को कहा जाता है, रेड हेडेड वल्चर को ही इंडियन ब्लैक वल्चर के नाम से भी हम इसको जानते हैं। अगर हम इसके लंबाई की बात करें तो करीब 85 सेंटीमीटर बोला जाता है मैक्सिमम ये जा सकता है। वेट इसका करीब साढ़े तीन से साढ़े पांच किलो तक के आसपास आपको देखने को मिलेगा। और एक खास बात मैं आपको बताता हूं, आप इस वल्चर को देखोगे तो ये जो आप हेड देख रहे हो ना, ये आपका बॉल्ड दिखेगा, मतलब कि यहाँ पर कुछ भी नहीं दिख रहा है। बेसिकली क्या होता है कि जो vultures होते हैं, जो डेड बॉडीज होती हैं, कैरकस होता है, उसके अंदर पूरी तरह से अपने हेड को मर्ज कर, अ, अ, अंदर डाल देते हैं और उसको फिर क्लीन करने की कोशिश करते हैं। तो इसीलिए क्या होता है कि इनको जो है इन्फेक्शन ना हो, इसके लिए ये जो हेड है आपका वो पूरी तरह से क्लीन रहता है। ठीक है, आपको पता ही है डार्विन्स थियरी वगैरह, उसी हिसाब से जो इवोल्यूशन है वो आपको देखने को यहाँ पर मिलेगा। फर्दर मैं अगर आपको इस कंजर्वेशन और ब्रीडिंग सेंटर जो कि Gorakhpur में खोला जा रहा है इसके डिटेल की बात करूं तो आपको मैंने बता ही दिया कि करीब पांच हेक्टेयर एरिया में ये खोला जाएगा और स्टार्टिंग के लिए सरकार ने, उत्तर प्रदेश सरकार ने करीब 82 लाख करोड़ का एलोकेशन कर दिया है। And let me tell you, इसमें करीब 15 साल लग जाएंगे इस पूरे प्रोजेक्ट को अच्छे से कंप्लीट करने के लिए और इसका कॉस्ट भी करीब 15 करोड़ के आसपास बताया जा रहा है। तो एक काफी बड़ा प्रोजेक्ट है, काफी समय भी लगेगा, लेकिन इसका जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है जैसे कि लैब हो गया, ब्रीडिंग सेंटर हो गया, क्वारंटाइन सेंटर हो गया, रेसिडेंशियल कॉम्प्लेक्स हो गया डॉक्टर्स के लिए, स्टाफ के लिए, जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए वो अगले चार साल में कंप्लीट कर दिया जाएगा। एंड इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, अगले साल से ही इसकी जो ब्रीडिंग होती है और कंजर्वेशन होता है उसका काम अगले साल से ही यहां पर स्टार्ट हो जाएगा। और ये जो पूरा कंट्रोल है इस पूरे सेंटर का, वो आपका रहेगा Gorakhpur फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के साथ, ठीक है। और यहाँ पर जो टेक्निकल हेल्प है वो ली जाएगी वाइल्ड लाइफ रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि सेंसस जो हुआ था 2013-14 का, उसमें यह बताया गया कि उत्तर प्रदेश के करीब 13 डिस्ट्रिक्ट्स में 900 vultures की पॉपुलेशन है, तो बहुत ही ज्यादा कम है, ठीक है। तो यहां पर जरूरी हो जाता है vultures को सेव करना। अगर हम कंजर्वेशन एक्शन की बात करें ओवरऑल vultures की, अब मैं सिर्फ रेड हेडेड की बात नहीं कर रहा हूं, ओवरऑल vultures के कंजर्वेशन की बात करें तो आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से, मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से आप इन सभी पॉइंट्स को लिख सकते हैं, जैसे कि अलग अलग जो स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ मिलना, एड्रेस जो, जो थ्रेट है उसको एड्रेस करना, नॉलेज को शेयर करना, मैनेजमेंट प्लान बनाना, कैपेसिटी बिल्डिंग करना ताकि लोग इसको कर सकें, बिहेवियर चेंज हो गया, अवेयरनेस रेजिंग हो गया, फंड हो गया, कुछ कानून बनाना इससे रिलेटेड। तो इन सभी मामलों में अगर आप देखोगे तो जो कंजर्वेशन किया जाता है वो अभी भी लो लेवल पर है, इसको हमें और ज्यादा बढ़ाने की आवश्यकता है। और अगर हम यहां पर थ्रेट की बात करें, थ्रेट में अगर आप देखिए तो क्रॉप्स हो गया, इकोसिस्टम चेंजेस हो गए, एग्रीकल्चर हो गया। देखिए एग्रीकल्चर काफी कारणों की वजह से यहां पर जो vultures हैं उसको काफी ज्यादा थ्रेट पहुंचाता है, ठीक है। अब मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन यहां पर ध्यान रखिएगा कि ये तीन मेन कारण है जिसकी वजह से बहुत ज्यादा थ्रेट है। हंटिंग अभी तक प्रॉपर स्टैब्लिश नहीं हुआ है कि क्या हंटिंग की वजह से है, तो यूपीएससी स्पेसिफिकली इस तरह के कई बार क्वेश्चन आता है कि हंटिंग की वजह से यहां पर उनको बहुत ज्यादा थ्रेट है। जी नहीं, यहां पर स्पेसिफिकली क्रॉप, इकोसिस्टम चेंजेस और स्पेसिफिकली मैं बताऊं तो एग्रीकल्चर की वजह से। अब एग्रीकल्चर की वजह से क्यों है, आपने सुना होगा इस पर्टिकुलर ड्रग के बारे में, that is diclofenac. Diclofenac basically क्या किया जाता था, जो कैटल्स होते थे, पशुपालन होता था, उनको उनके उनके दर्द को हटाने के लिए, इन्फ्लेमेशन को हटाने के लिए यहां पर डाइक्लोफिनेक का यूज किया जाता था। लेकिन क्या होता है कि जब कोई कैटल मर जाता था तो उसके बाद vultures अपना काम स्टार्ट कर देते थे उसको क्लीन करने के लिए, तो यहां पर डाइक्लोफिनेक vultures के अंदर ट्रांसफर हो जाता था। और जब vultures मरने लग गए तो यहां पर उनके अंदर पाया गया कि डाइक्लोफिनेक की वजह से उनकी मृत्यु देखने को मिल रही है। इसको देखते हुए यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसका पूरी तरह से प्रोहिबिशन लगा दिया था। 2006 में स्पेसिफिकली जो drug controller general of India है उन्होंने एक लेटर लिखा था सभी को कि यहां पर इसका जो इस्तेमाल है उसको रोकना चाहिए, और फाइनली जाकर 2008 में इसको पूरी तरह से रोक लगा दी गई थी देश के अंदर। तो ये पूरा मामला था दोस्तों। यहाँ पर जितनी भी चीजें थी आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से vultures के बारे में यहाँ पर मैंने आपको बता दिया। और जाने से पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं regarding Bombay natural history society के बारे में। दो स्टेटमेंट है इससे रिलेटेड, आप कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताइए। इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, बाकी टेलीग्राम पर भी इसका राइट आंसर डाल दूंगा। आपको पता है मैं डेली एक एमसीक्यू डालता हूं इंस्टा पे, यहां पर जाकर आप प्ले कर सकते हो। अगर आप इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं मुझसे तो आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं, वहां पर कई सारे मेरे कोर्सेज मिल जाएंगे। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.